मारपीट के बाद आरूपी पार्शद और उसके बेटे की गिरफतारी ना होने पर नाराज सत्पाल सिंग मुबाइल टावर पर चड़ा सेक्टर 10 में मुबाइल टावर पर व्यक्ति की चड़ने की सूचना मिलते ही पुलिस अधिकारी और SDRF टीम भी मौके पर पहुँची और सत्पाल सिंग को समझाती रही सूचना पर सांसत दुर्ग विजय भगेल भी पहुँचे और उन्होंने सत्पाल से फोन पर बात कर जल्ड कारवाही का श्वासन दिया इसके बाद सत्पाल सिंग कड़ी वशकत के बाद टावर से नीचे उतारे गए आपको बता दे की पारशत अभै सोनी और उसके बेटे की गिरफतारी नहीं होने से नाराज पीडिद सत्पाल सिंग सेक्टर 10 मार्गेट स्थिद मोबाइल टावर पर चड़ गए बार में मौ अब्यों का निर्वार इसके नहीं कर पा रहे हैं तो इसमें आक्रोशित होने की कोई जरुवत नहीं है और अगर कचड़े के या साफ सफाइक बारे में पत्पाल भाई ने बात की पारसत जिसे अभै जिसे तो इसको सुल्हा लेना चाहिए आपस में बैठ के इतना आक्रो पाई हो चुक्कि पगड़ी को भी उसके पकड़ के उनसे साथ मार पीट की है और सिक समाज के लोग पगड़ी को बड़ा अपना मान सम्मान समझते हैं सर कट जाए लेकिन पगड़ी ना उतरे ये भाव उनका रहता है और उनको इतना अठाट पहुंचा है और उसी कर दिदी हैं यहां पे और लोग भी हैं आने में जाके वह अपना उसाफ मान सकते थे मगर यह कड़ा उठाए और सबकी समझाई से मैंने भी टेलीफोन से बात की उनसे निवेदान की आजा भाई ती आई से बात की मैंने और उनकी गिरफतारी मेरे आने के बाद दस पर नर पर चड़ गया है आप रेस्क्व के लिए ततकाल हम अपनी चिंपोर रवान के यहां पर यहां पर चड़े हुए थे उनकी कुछ समस्य आए थे कि साथ उनके साथ कुछ दिन पहले मार्पी टुई थी और आरूपियों के गिरफतारी नहीं हुए थी और गिरफतारी के मान और नीचे आए और एक सफिलिस्की हुआ है और उनको हास्टिकल ले जाए गया है प्योर पर ब्राइड न्यूस